नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 6 जनवरी 2024 दिन शनिवार, पौष मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, दसवीं तिथि है। स्वाति नक्षत्र रहेगा रात को नौ बजकर तेईस मिनट तक, फिर विशाखा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य धनु राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर छः मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण कार्य है अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा सुबह नौ बजकर इक्यावन मिनट से सुबह ग्यारह बजकर नौ मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पूर्व दिशा, तो पूर्व दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए धैर्य से काम करने का दिन है। परिवार वालों की बातों को अनसुना ना करें। सेहत का ध्यान रखना होगा। लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें। शुभ रंग गेरुआ। उपाय हनुमान चालीसा का पाठ करें। वृष राशि, नए सिरे से योजना बनाने का समय है। पुराने संबंधों में नई जान आएगी। घर परिवार में खुशहाली बढ़ेगी। नौकरी में उन्नति का योग है। शुभ रंग क्रीम। उपाय ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। मिथुन राशि, परिवार से संबंधित काम पूरे होंगे। अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा। धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे। सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। शुभ रंग गुलाबी। उपाय गौ माता को हरा चारा खिलाएं। कर्क राशि, अपने काम पर ध्यान देना होगा। धन की प्राप्ति के योग है। यात्रा के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। भाग्य का साथ मिलेगा। शुभ रंग सफेद। उपाय दुर्गा चालीसा का पाठ करें। सिंह राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा। काम को लेकर व्यस्त रहेंगे।
आपके दोस्त आपकी मदद करेंगे। रुका हुआ पैसा मिलेगा। शुभ रंग मरून। उपाय सुंदर कांड का पाठ करें। कन्या राशि, परिवार की सलाह से फैसले करें। आपको धन लाभ होगा। कार्यों में चुनौतियां आएंगी। साहस के साथ सामना करना होगा। शुभ रंग हरा। उपाय किसी मंदिर में धूप का दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। यदि आपके मन में भी सवाल है तो आप भी पूछ सकते हो। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिख करके हमें कमेंट पर छोड़ दीजिए। उन सवालों को हम कमेंट से उठाते हैं और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करते हैं। जब भी सवाल लिखें तो पूरी बर्थ डिटेल अवश्य लिखें ताकि आपकी कुंडली बना करके आपके सवालों के जवाब दिए जा सके। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है आशीष कुमार। आशीष कुमार जी, ध्यान से सुनिएगा, आपका सवाल ले रहे हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 20 फरवरी 1985, सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट, जमशेदपुर का जन्म है इनका। आशीष जी का सवाल ये है कि ये जॉब करते हैं, नौकरी में इन्हें तरक्की कब मिलेगी। आशीष जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी वृष लग्न की कुंडली है और आपकी कुंभ राशि है। आपका जन्म शतविंशा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो अप्रैल 2010 से शुरू हुई है और अप्रैल 2029 तक चलेगी। और शनि की महादशा में राहु की अंतर्दशा चल रही है जो नवंबर 2023 से शुरू हुई है और सितंबर 2026 तक चलेगी। नौकरी, आपका सवाल यह है कि नौकरी में कब आपको सफलता मिलेगी। देखिए, आपकी कुंडली के हिसाब से सितंबर 2025 के बाद से कार्य क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में सफलता मिलने के योग हैं। तो यानी अगला साल 2025 का साल और 2026 का साल नौकरी में उन्नति कराने वाला आपके लिए होगा। उपाय क्या करें, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, सवा ग्यारह रत्ती का अमेरिकन डायमंड शुक्रवार के दिन रिंग फिंगर में सोने की अंगूठी में धारण करें। दूसरा उपाय, नियमित रूप से हर शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी की पूजा करें। ये उपाय करना शुरू करिए, भगवान की कृपा से बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए कमेंट बॉक्स में अपनी पूरी बर्थ डिटेल और सवाल लिख करके छोड़ दीजिए, वहाँ से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात तुला राशि की। करियर पर ध्यान देने का समय है। नए लोगों से मुलाकात होगी, आपको उन्नति के नए रास्ते मिलेंगे, धन आगमन होगा। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम कलर और उपाय, किसी गरीब को एक किलो चावल दान करें। वृश्चिक राशि, धन की स्थिति सुधारने के प्रयास तेज कर दें। नेतृत्व क्षमता आपकी और बढ़ेगी। परिवार से सपोर्ट मिलेगा। सेहत में सुधार होगा। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी मंदिर में एक किलो चने की दाल दान करें। धनु राशि, करियर के क्षेत्र में मेहनत बढ़ाना होगा। धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी। परिवार में चल रहे मतभेद दूर होंगे। संतान से खुशी मिलेगी। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मकर राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। समाज में सम्मान बढ़ेगा। मित्रों से मुलाकात होगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। कुंभ राशि, विदेश से संबंधित काम बनेंगे। कामकाज के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। मन की टेंशन दूर होगी। शुभ रंग नीला। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, मन की परेशानी दूर होगी। धन कमाने के नए रास्ते बनेंगे। प्रॉपर्टी खरीदने की योजना भी बनेगी। मित्रों से मदद मिलेगी। शुभ रंग केसरिया। उपाय, चींटियों को आटे में गुड़ मिलाकर खिलाएं।
राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला साल बहुत अच्छा बीते। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।